Hello student, welcome to this video. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के लिए बायोलॉजी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके सभी यूनिट से होंगे और जिस प्रकार से पूछे जाने हैं यानी ब्लूप्रिंट के आधार पर होंगे। तो इसमें यूनिट फर्स्ट रिप्रोडक्शन है, इसमें आपके two three and four chapter पूछे जाना है। इसमें से हम सभी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दो मार्क्स के लिए बन सकते हैं, तीन मार्क्स के लिए बन सकते हैं, क्योंकि दो और तीन मार्क्स के इस यूनिट से आने हैं। ठीक है, तो चलिए हम देख लेते हैं। सभी यूनिट के मैं बताऊंगा, इस वीडियो को पूरा देखना, आपके डेफिनेटली प्रश्न आपको मिलेंगे। देखिए, आप लोग फिजिक्स का जो पेपर है वो देखकर थोड़ा घबरा सा गए होंगे, क्योंकि आपके जो प्रश्न है फिजिक्स में न्यूमेरिकल बेस्ड आते हैं और कभी-कभी पूरे न्यूमेरिकल ही दे देते हैं उस प्रकार से, तो वो उसमें पेपर थोड़ा टफ हो जाता है। लेकिन बायोलॉजी में ऐसा नहीं है, बायोलॉजी में थ्योरी ही आती है, तो आप लोग निश्चिंत रहिए, प्रश्न डेफिनेटली आपके पूछे जाएंगे। जो मैं प्रश्न बताऊंगा इन्हें करके जाते हैं, आपके डेफिनेटली प्रश्न आपको मिलेंगे पेपर में, और आप पेपर के बाद वीडियो को मैच भी कर सकते हैं। देखिए, इकाई एक है आपका, यहाँ पर जनन है, रिप्रोडक्शन है। देखिए, अब पेपर कैसा आएगा वो हमें तो पता नहीं, लेकिन आपको क्या करना है, आप कर क्या सकते हैं, आपके हाथ में है कि इन जो क्वेश्चंस मैं दे रहा हूँ इनको आप हंड्रेड परसेंट कंप्लीट कर सकते हैं। और इसमें कई सारे ऐसे प्रश्न भी होंगे जो ऑलरेडी आप कर, कर चुके होंगे, तो उनको बस अच्छे से देख लेना। तो दो मार्क्स के प्रश्न यहाँ पर हैं, तीन पूछे जाएंगे इस यूनिट में से, यूनिट रिप्रोडक्शन में से दो मार्क्स के जो प्रश्न हैं तीन पूछे जाने हैं, वो आपके दो, तीन और चार चैप्टर से होंगे, वो मैं बता देता हूँ। देखिए, लघु बीजाणु जनन किसे कहते हैं, यानी माइक्रोस्पोरोजेनेसिस क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ठीक है, इसमें एक भी प्रश्न ऐसा नहीं है जो इंपॉर्टेंट नहीं हो। ठीक है, स्वपरागण के कोई दो महत्व लिखिए, बेगिंग किसे कहते हैं, टेपिटम के दो महत्व लिखिए, पॉलीएम्ब्रियोनी या बहुभ्रूणता क्या होती है, अनिषेक फलन क्या है, मानव शुक्राणु का नामांकित चित्र बनाना है चैप्टर नंबर थर्ड से, आर्तव चक्र क्या होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या होता है, प्लेसेंटा के कार्य लिखिए, वृषण उदर गुहा के बाहर क्यों पाए जाते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, दो हज़ार बीस की बोर्ड परीक्षा में पूछा गया भी ये प्रश्न है। आईयूडीज़ क्या होते हैं, ठीक है, इंट्रायूटेराइन डिवाइस जो होते हैं वो क्या होते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए टेस्ट ट्यूब बेबी किसे कहते हैं, ठीक है, ये दो मार्क्स के क्वेश्चन है सभी, और तीन मार्क्स में आए तो भी आप लिख सकते हैं। ठीक है, भारत में परिवार नियोजन कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी, कोलेस्ट्रम या खीस किसे कहते हैं, या प्रथम स्तन्य जो होता है उसे क्या मतलब वो क्या होता है, प्रसव क्या है, स्वपरागण परपरागण में अंतर लिखिए, वैसे तीन नंबर में भी आ सकता है, दो में भी आ सकता है, तो आप कर लीजिए कंप्लीट, तीन अंतर कर लेना तो दो में भी आए तो बन जाएगा आपसे। त्रिसंलयन क्या होता है, असंग जनन क्या है, तो ये दो मार्क्स के आपकी यूनिट फर्स्ट से हैं। ठीक है, और साथ ही इसमें कुछ प्रश्न जो तीन नंबर के हैं वो अब मैं बता देता हूँ, एक पूछा जाएगा तीन नंबर का इस यूनिट से, फर्स्ट यूनिट से एक ही पूछा जाएगा। तो इसमें देख सकते हैं लघु बीजाणु धानी की विभिन्न परतों का सचित्र वर्णन करिए। ठीक है, उसके बाद देखिए जो चार परतें होती है ना, ठीक है, तो वो आपको इसमें जो सबसे आंतरिक परत टेपिटम होती है, तो वो चार परतें हैं, उनको अच्छे से डिटेल में आपको समझाना रहेगा, उसका डायग्राम भी बनाना रहेगा, सचित्र करना है। ठीक है, एक प्रारूपिक पुष्प की लंबवत काट का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, पुष्प की लंबवत काट का केवल नामांकित चित्र बनाना होता है। उसके बाद देखिए साल्विया में कीट परागण को समझाइए। ठीक है, साल्विया में कीट परागण को समझाना है। उसके बाद डबल फर्टिलाइजेशन एवं ट्रिपल फ्यूजन होता क्या है, इसको समझाना है, जो द्विनिषेचन होता है त्रिसंलयन, इसको सचित्र समझाना है। ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक है। और उसके बाद देखिए अगला है शुक्राणु जनन क्या है, संक्षेप में शुक्राणु जनन की प्रक्रिया का वर्णन करना है, इसमें शामिल हार्मोनों के नाम भी लिखना है, ठीक है। ये आपका चैप्टर नंबर थर्ड से है, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न देखते हैं, अंडजनन की प्रक्रिया को सचित्र समझाना है और शुक्राणु जनन या अंडजनन इन दोनों में अंतर बताना है। एमनियोसेंटेसिस क्या है, चैप्टर नंबर फोर का क्वेश्चन है ये, ठीक है, इसका महत्व लिखिए। तीन नंबर के हिसाब से बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाले प्रश्न है। ट्यूबेक्टोमी वेसेक्टोमी को स्पष्ट कीजिए, या हो सकता है ये दो नंबर में भी पूछ ले तो आप दोनों ही कंप्लीट कर लेना। यौन संचारित रोगों से बचने के प्रमुख उपाय क्या है, तीन नंबर के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब इस चैप्टर में से मतलब फोर्थ चैप्टर में से कुछ यहाँ पर जो फुल फॉर्म से जो अच्छे से याद करने हैं आपको, इससे डेफिनेटली आपका ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनेगा और हो सकता है आपका इसमें कोई दो नंबर के प्रश्न दे दें और उसमें पूछ लें कि इनका फुल फॉर्म लिखिए। जैसे कि आर सी एच होता है रिप्रोडक्टिव चाइल्ड हेल्थ, इसका फुल फॉर्म होता है। आई यू सी डी मतलब होता है intra uterine contraceptive devices and I V F का मतलब होता है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। आर्ट का मतलब होता है anti retroviral therapy and GIFT का मतलब होता है जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर। गिफ्ट का होता है gamete intrafallopian transfer and M T का, एम टी पी का फुल फॉर्म होता है medical termination of pregnancy, M T P. इसको आप दो नंबर के हिसाब से भी कंप्लीट कर लेना कि एम टी पी क्या होता है, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट है ये। इस प्रकार से आपके यूनिट फर्स्ट के क्वेश्चन हो जाते हैं। अब यूनिट दो है अनुवांशिकी तथा विकास, जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन। इसमें से देख लेते हैं जो आपकी यूनिट सेकंड है, इसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट दो अंक वाले दो प्रश्न आएंगे, ठीक है, टू टू मार्क्स के टू आएंगे, नहीं फोर नंबर हो गया ये, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इन प्रश्नों को अच्छे से कर लीजिए, इनमें से आपका डेफिनेटली एक प्रश्न आ जाएगा, एक मतलब दो प्रश्न आ जाएंगे। एक संकर क्रॉस को परिभाषित कीजिए। देखिए अनुवांशिकी तथा विकास में इसमें तीन चैप्टर हैं, पाँच छः और सात, ठीक है, इन तीन चैप्टर्स में से एक संकर क्रॉस को परिभाषित करिए, दो संकर क्रॉस को परिभाषित करिए, मेंडल की प्रभाविता के नियम को सचित्र समझाइए, ठीक है, यानी आप जो प्रभाविता का नियम दर्शाते हैं उसको आप चेकर बोर्ड की सहायता से समझा सकते हैं। हीमोफीलिया रोग क्या है, अनुवांशिक कूट की दो विशेषताएं, ठीक है। डीएनए फिंगर प्रिंटिंग के उपयोग लिखिए, इसमें कोई दो या तीन उपयोग अच्छे से कर लेना। कोडोन एंटी कोडोन को परिभाषित कीजिए, दो नंबर के हिसाब से प्रश्न आ सकता है। अवशेषी अंग क्या होते हैं, मनुष्य के कोई दो अवशेषी अंगों के नाम लिखना है, ठीक है, अक्कल डाढ़ होती है एक तो, ठीक है, और आप अच्छे से कर लेना दो दो नाम। समजात एवं समवर्ती अंगों को उदाहरण से समझाइए, ठीक है। अब मैंने इसमें दोनों एक ही में दे दिए हैं, वैसे समजात समवर्ती अलग अलग प्रश्न पूछा जाता है, लेकिन आपको दोनों ही कर ले लें हैं। हो सकता है तीन नंबर में पूछ ले, क्योंकि पता नहीं कैसा बन जाए, क्योंकि उसमें ऐसा निश्चित नहीं है कि इस चैप्टर से तीन नंबर का आएगा कि दो का आएगा, उसमें यूनिट वाइज दिया है ना बायोलॉजी में। तीन मार्क्स के जो क्वेश्चन है इसमें एक आएगा इस यूनिट में से, ठीक है, यूनिट सेकंड में से। तो इसमें टर्नर सिंड्रोम बहुत इंपॉर्टेंट है, टर्नर सिंड्रोम क्या है, इसके लक्षण और डाउन सिंड्रोम, ठीक है। मेंडल द्वारा प्रयोग के लिए मटर के पौधे का चुनाव क्यों किया गया, इससे क्या लाभ हुए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से करना, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है, मेंडल के स्वतंत्र अभ्यूहन नियम को सचेत समझाइए। डीएनए अंगुली छापन पर टिप्पणी लिखना है। वाटसन क्रिक को द्विकुंडलित जो मॉडल है उन्हें चित्र से उनका वर्णन करना है आपको, जो वाटसन क्रिक ने द्विकुंडलित मॉडल दिया था, ठीक है, double helical model of DNA. And आधुनिक मानव विकास, ठीक है, ठीक है। तो आधुनिक मानव विकास का आपको वर्णन करना है, समझाना रहेगा। और इस चैप्टर में से देखिए तीन नंबर का हमने देख लिया, एक आएगा, चार नंबर का भी प्रश्न आना है, ठीक है। इस चैप्टर में से चार का भी एक आएगा, चार अंक का मार्क्स, चार मार्क्स का भी एक प्रश्न आना है इन तीनों चैप्टर में से, पाँच, छः और सात में से, ठीक है। तो इसमें से कौन कौन से आ सकते हैं, देखिए एक हीमोफीलिया के रोगी पुरुष का विवाह यदि एक सामान्य स्त्री से कर दिया जाए तो इससे उत्पन्न संतति का रेखाचित्र द्वारा प्रदर्शन करिए, ये प्रश्न एक तो आ सकता है। उसके बाद डीएनए एक अनुवांशिक पदार्थ है, इसे शुद्ध करने हेतु हर्षी चेज के प्रयोग को लिखिए, ये बहुत है। डीएनए आरएनए में अंतर, ये तो बहुत पूछा जाता है। डार्विनवाद क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, V V I M P है, डार्विनवाद क्या है समझाइए। उसके बाद लैमार्कवाद डार्विनवाद में अंतर है, ठीक है। इसमें तो सभी इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं वो कुछ मैंने इसमें बता दिए हैं, लेकिन करना आपको सभी है। मिलर और यूरे के प्रयोग का सचित्र नामन मतलब वर्णन करना है। मिलर यूरे का प्रयोग का चित्र भी कभी कभी पूछ लेता है, केवल चित्र पूछे तो वो चित्र बना देना, वैसे पूरा ही करना आप लोग, उसका वर्णन भी करना, चित्र बनाना। मानव में लिंग निर्धारण को समझाइए, आपका 2019 की बोर्ड परीक्षा में पूछा गया है, इसको अच्छे से कर लेना। उसके बाद देखिए यूनिट थर्ड अब आ जाती है हमारी। यूनिट थर्ड में है मानव कल्याण में जीव विज्ञान, ठीक है। मानव कल्याण में जीव विज्ञान के अंतर्गत यहाँ पर देख सकते हैं दो मार्क्स के दो आएंगे। इसमें देखिए कौन कौन से चैप्टर हैं, इसमें आपका आठ और दस चैप्टर है, क्योंकि नौ तो हट गया है तो आठ और दस चैप्टर है, केवल दो ही चैप्टर हैं, दो ही चैप्टर में से आपके इसमें से दो अंक के दो आएंगे, ठीक है। और यहाँ पर तीन अंक का आएगा क्या, वो भी मैं बता दूंगा। तो देखिए दो अंक के, देखिए दो दो अंक के दो आएंगे यानी चार नंबर। तो एलर्जेंस क्या होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। एलर्जेंस क्या होते हैं, एलर्जी किस प्रकार उत्पन्न होती है, एक तो ये प्रश्न है। उसके बाद जन्मजात और अर्जित प्रतिरोधकता में अंतर लिखिए, ठीक है। साथ ही आप लोग यदि इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो Website का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Website पर जाके पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। और पीडीएफ आप वहाँ से डाउनलोड करके उससे पढ़ सकते हैं। देखिए अब निम्न को परिभाषित कीजिए, इसमें कोई दे सकते हैं, जैसे प्रतिरोधकता क्या है, वैक्सीन क्या है, इसमें से कोई दो अच्छे से आपको आएगा, ठीक है, दो आएगा इसमें से कोई दो, जैसे कि प्रतिरोधकता वैक्सीन दे देंगे, वैक्सीन दे देंगे, और हो सकता है इंटरफेरॉन और टीकाकरण दे दें, कोई भी इनमें से दो दे सकते हैं। तो इसको अच्छे से चारों कर लेना आप, ठीक है। उसके बाद देखिए मेटास्टेसिस क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपके जो अभ्यास पेपर है उसमें से ये प्रश्न है, मतलब उसमें भी लिया गया है मेटास्टेसिस। उसके बाद पैथोजन क्या होते हैं, रोगजनक किसे कहते हैं, ये एनसीईआरटी के बीच से मैंने क्वेश्चन दिया है। पैथोजन क्या है, ये हो सकता है आ जाए, तो जो रोग उत्पन्न करते हैं वो पैथोजन कहलाते हैं। बी एवं टी कोशिका क्या है, ये प्रश्न आ सकता है। और बीओडी तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बीओडी क्या होती है, बायोकेमिकल या बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका फुल फॉर्म ही आ सकता है ऑब्जेक्टिव में, या फिर आपका प्रश्न आ सकता है। मिथेनोजेंस क्या होते हैं, ठीक है, मिथेनोजन किसे कहते हैं, बायोगैस के घटकों के नाम लिखना है। किंडवन क्या है, सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही सिंपल से हैं, एक एक बार पढ़ लेंगे ना तो आप अच्छे अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं। बीटी कॉटन में बीटी का अर्थ क्या है, ये सभी प्रश्न आपको छोड़ने एक भी नहीं है, क्योंकि हर जो है आपकी यूनिट वाइज पूछे जा रहे हैं, तो हो सकता है कोई भी प्रश्न पूछ ले। उस सूक्ष्म जीव का नाम बताओ जिससे साइक्लोस्पोरिन ए तथा स्टेटिन प्राप्त किया जाता है, ठीक है, ये आपका चैप्टर नंबर टेन से है।
उसके बाद तीन मार्क्स का भी एक एक प्रश्न इस चैप्टर में से आना है, मतलब आठ में से और दस में से, ठीक है, जो मानव स्वास्थ्य है और आपका जो मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव जो वाला जो चैप्टर है इसमें से, ठीक है। तो बोतल में बंद गंगा का जल बहुत ज़्यादा समय तक रखने पर भी खराब क्यों नहीं होता, एक ऐसा प्रश्न आ सकता है, ये रीजनेबल क्वेश्चन होता है। उसके बाद देखिए बायोगैस संयंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए, चैप्टर नंबर टेन से ये प्रश्न है। खाद एवं जैव उर्वरक में अंतर ये आ सकता है। सक्रिय और निष्क्रिय प्रतिरक्षा में ये बहुत आता है, ठीक है, सक्रिय निष्क्रिय प्रतिरक्षा में अंतर। व्यसन के प्रमुख कारणों का वर्णन कीजिए। उसके बाद देखिए मानव समाज पर, शरीर पर अल्कोहल के प्रभावों का वर्णन करना है, ठीक है। उसके बाद एचआईवी क्या है, ये आपका 2019 की बोर्ड परीक्षा में पूछा गया है, ठीक है। एचआईवी क्या है, एड्स की रोकथाम के कोई चार उपाय लिखिए। तो इस प्रकार से ये सभी आपके हो जाते हैं यूनिट नंबर थर्ड से। यूनिट फोर्थ आती है जो आपकी बायोटेक्नोलॉजी है या प्रौद्योगिकी, इसमें से देखिए दो नंबर का एक आएगा, पाँच नंबर का एक आएगा, ठीक है। इससे पाँच नंबर का प्रश्न आना है, जो पाँच नंबर के प्रश्न है वो मैं बताऊंगा, दो नंबर की बता देता हूँ, इनमें से कर लेना, आपका डेफिनेटली आ जाएगा। तो देखिए इसमें डीएनए पुनर्संयोजन तकनीक क्या है, एक तो ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जीन क्लोनिंग क्या है, इसका महत्व क्या है, प्लाज्मिड क्या है, ठीक है। जो cloning vector P V R three twenty two होता है, इसका आरूपीय निरूपण आपको करना, मतलब इसका डायग्राम बनाना है, एनसीईआरटी में दिया है स्पष्ट रूप से, आप बना सकते हैं। गोल्डन राइस क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। क्राई प्रोटीन क्या है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्राई प्रोटीन क्या है, निम्न को समझाइए। बायोपायरेसी क्या होती है, बायोपेटेंट क्या होता है, इन दोनों टर्म्स को अच्छे से कर लेना, क्योंकि ये आपका हो सकता है दो मार्क्स में केवल बायोपायरेसी पूछ ले या दोनों को ही पूछ ले, तो कर लेना। मानव इंसुलिन में जो सी पेप्टाइड है उससे क्या तात्पर्य है, मतलब उसके क्या कार्य हैं, ये आपको कर लेना है। उसके बाद देखिए पाँच मार्क्स के जो प्रश्न है, एक आएगा आपका इसमें। देखिए आपका जो यूनिट आपकी फोर्थ है, इसमें बायोटेक्नोलॉजी में एक चैप्टर है आपका ग्यारह, एक चैप्टर है बारह, इन दोनों में इसी पूछे जाने, ठीक है। तो यदि आप किसी एक चैप्टर को भी अच्छे से कर लेते हैं तो आपको पूछा जाएगा, एक इस चैप्टर से आएगा प्रश्न, एक उससे आएगा, तो किसी एक को भी अच्छे से पूरे कर ले, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा दोनों करें, क्योंकि हो सकता है कि ए, ए, मतलब ग्यारह में से कुछ ऐसा प्रश्न आ जाए जो आपसे ना बने, लेकिन बारह का आपसे बन जाए, इसलिए दोनों को कर लें, इसलिए मैंने दोनों ही दिए हैं। तो देख सकते हैं कृत्रिम रूप से इंसुलिन निर्माण किस प्रकार किया जाता है। थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा लेकिन देख लेना आप लोग, ठीक है। अनुवांशिक रूपांतरित फसलों के उत्पादन के लाभ और हानि की तुलनात्मक विभेद किए मतलब करें, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये तो बहुत है इंपॉर्टेंट, ये ज़्यादा है क्योंकि कृत्रिम रूप से इंसुलिन का निर्माण किस प्रकार किया जाता है, ये आपका पूछा भी गया है कई वर्ष पहले, ठीक है। देखिए पारजीनी जीवाणु क्या है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में डायरेक्ट ही दिया गया है, एनसीईआरटी सॉल्यूशन आपने करा होगा तो उसमें आपने देखा होगा, इसका सचित्र वर्णन करना है किसी एक को उदाहरण देकर, ये भी कर लेना, ठीक है। उसके बाद देखिए कृषि क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी के चार अनुप्रयोग लिखिए। अब इतने प्रश्न हैं, इसमें से पाँच नंबर का आपका एक ना एक मिल जाएगा। और इसमें से जो जीएम फसलें होती हैं उसको भी कर लेना, मैं यहाँ पर नहीं लिख पाया। जीएम फसलें जेनेटिकली मॉडिफाइड जो फसलें होती हैं, जीएम फसलें क्या हैं, इनके लाभ और हानि, ठीक है। जीएम फसलें क्या हैं, ठीक है, लाभ और हानि इसका है, एक आता है प्रश्न लाभ हानि, ठीक है, इनकी लाभ और हानि क्या है, तो इस प्रकार से इस प्रश्न को भी देख लेना। उसके बाद देखिए यूनिट फिफ्थ है जो लास्ट यूनिट है आपकी, इस यूनिट में से तीन नंबर का एक आएगा और उसके बाद आगे भी देखेंगे। देखिए समष्टि की दो समष्टि की तीन विशेषताएं लिखनी है, जलीय पौधों के तीन विशिष्ट लक्षण लिखने हैं, मरुस्थलीय जंतुओं में पाए जाने वाले तीन अनुकूलन लिखना है, शीत निष्क्रियता एवं ग्रीष्म निष्क्रियता में अंतर लिखना है, ये इंपॉर्टेंट है। एक्टोथर्मिक एंडोथर्मिक में अंतर लिखना है, सहजीवता सहभोजता में ये अंतर आप तीनों अच्छे से कर लेना, एक ना एक अंतर हो सकता है आपको एग्जाम में मिल जाए। पारितंत्र के प्रमुख घटक जो होते हैं, ठीक है, उपभोक्ता, उत्पादक, ठीक है, अपमार्जक, ये सभी होते हैं जो अपघटक, ये सभी इनको अच्छे से वर्णन करना आपको है, ठीक है। उसके बाद देखिए खाद्य श्रृंखला, खाद्य जाल बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे हालांकि ये सरल प्रश्नों की श्रेणी में आते हैं, लेकिन सरल प्रश्न भी पेपर में आते हैं, ऐसा नहीं है कि सभी कठिन ही आते हैं। जैव विविधता क्या होती है, रेड डाटा बुक क्या है, ये मैंने आपको दो नंबर के जो प्रश्न बताए थे। देखिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टू मार्क्स के आंसर सहित प्रश्न कुछ मिल जाएंगे जो मैंने सभी यूनिट से आपके बताए बताए थे, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो मिल जाएगा टू मार्क्स, ठीक है, विथ सॉल्यूशन मैंने बताए थे और मैंने उसमें पचास प्रश्न दो नंबर के ऐसे बताए थे जो आपके एग्जाम में मिले मिल सकते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो, क्योंकि जो प्रश्न है मैंने उसमें आंसर भी लिखा है, हैंड रिटन है, तो पूरा आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए जैव विविधता की हानि के तीन कारण लिखना है, एक्स सी टू कंजर्वेशन क्या होता है, N C two X C two दोनों ही कर लेना। प्रकृति में नाइट्रोजन चक्र को परिभाषित कीजिए, चक्र चित्र बनाइए। अब देखिए पाँच नंबर का इस यूनिट से एक आएगा, तो पाँच नंबर में इतना सिंपल सा आएगा, आप लोग स्वयं ही लिख सकते हैं थोड़ा अच्छे से बस रीड करके। जैसे वन्य जीव को संरक्षित करने के उपाय बताना है, पारिस्थितिक पिरामिड है, इसमें ऊर्जा का पिरामिड अच्छे से करना आप लोग, ऊर्जा का पिरामिड उल्टा बनाया जाता है, ये कैसा बनाया जाता है, ये आप अच्छे से ध्यान रखना, ठीक है। तो पारिस्थितिक पिरामिड, पिरामिड से क्वेश्चन डेफिनेटली आता है एग्जाम में। जैव विविधता आवश्यक है क्यों, इसको भी अच्छे से कर लेना। भारत में ये थोड़ा निबंधात्मक प्रश्न होते हैं, इसको आप थोड़ा भी पढ़ लेना तो अपने आ, मतलब अपने अनुसार भी बना सकते हैं, लिख सकते हैं, जरूरी नहीं है कि पूरा आपको वही शब्द लिखना है। भारत में वन्य जीवों की विलुप्ति के पांच कारण लिखना है। घास के मैदान, पारितंत्र में खाद्य जाल को रेखाचित्र द्वारा बनाइए। तो इस प्रकार से ये सभी प्रश्न हो जाते हैं और उम्मीद है आप सभी प्रश्नों को करके जाएंगे, और यदि करके जाते हैं तो डेफिनेटली आपके प्रश्न आपको एग्जाम में मिलेंगे। और वीडियो को आप मैच कर लेना पेपर देने के बाद और फिर देखना कितने प्रश्न आए हुए हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। साथ ही आप लोग इसको डाउनलोड करना चाहते हैं इस पीडीएफ को तो Telegram को ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप Website पे जा सकते हैं, Website पर डायरेक्ट लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर पाएंगे। साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दो मार्क्स इंपॉर्टेंट बायोलॉजी का एक वीडियो मिल जाएगा, टू मार्क्स के विद सॉल्यूशन मैंने उसमें बताया है, तो उसको भी आप देख सकते हैं। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.